नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल खूबसूरत चीज़ और जिसे हम बनाने वाले हैं घर में पड़े हुए बिल्कुल बेकार आइटम से। इसे बनाने के लिए मैंने ली है यहाँ पर एक थाली, जो कि आप देख सकते हैं उसकी कंडीशन बहुत ही ख़राब हो चुकी है। और मैं ले रही हूँ यहाँ चार प्लास्टिक की खाली बॉटल। चलिए तो शुरू करते हैं बनाना। अब इसे बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ दो कटोरी रेत। हम यहाँ कितनी रेत लेंगे ये हमारे थाली के साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है। दो से तीन चम्मच मैं डालूँगी यहाँ सीमेंट और उतनी ही मात्रा में मैं लूँगी यहाँ पे वाइट सीमेंट, जिसे हम वाल पुट्टी या फिर वाइट सीमेंट या फिर सिरेमिक पाउडर भी कहते हैं। अब सबसे पहले मैं इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। इसमें मिलाएँगे आवश्यक मात्रा में पानी और इसे मिक्स करते हुए एक गाढ़ा सा पेस्ट बनाएँगे। रेत और सीमेंट की मात्रा कुछ कम ज़्यादा हो सकती है। मात्रा कम ज़्यादा होने से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब इस पेस्ट को जो हमने थाली ली है उसको उल्टा करके इस पेस्ट को हम उसमें डाल देंगे। वैसे आप चाहे तो केवल वाइट सीमेंट या जिसे हम वाल पुट्टी कहते हैं उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ बजट को कम करने के लिए रेत का भी इस्तेमाल किया है। आप यदि सिर्फ वाइट सीमेंट का इस्तेमाल करते हैं तो उसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बनाकर थाली में डाल सकते हैं। अब हमने जो प्लास्टिक की चार खाली बॉटल्स ली है उसको हमें इसके अंदर अच्छे से फिक्स कर देना है। आप चाहे तो पहले बॉटल्स को अपनी जगह पे प्लेस करके उसके बाद जो हमने गाढ़ा पेस्ट बनाया है रेत का उसको यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मैंने चूँकि यहाँ पेस्ट थाली में पहले ट्रांसफ़र कर दिया था, इसलिए बाद में मैंने बॉटल्स के लिए जगह बनाकर बॉटल को फिक्स कर दिया है। अब इसे 24 आवर्स के लिए हम ड्राई होने देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर वाइट कलर दिखाई दे रहा है क्योंकि मैंने वाइट सीमेंट का एक पेस्ट बनाकर ऊपर से डाला था। ड्राई होने के बाद में इसे मैं पलट देती हूँ और इसकी जो खाली बॉटल्स है इसमें हम मिट्टी से फिल कर देंगे। वैसे ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो मिट्टी डाल सकते हैं, नहीं तो इसकी आवश्यकता नहीं है। बॉटल्स के कैप को लगा देंगे और इसे क्लोज़ कर देंगे। वैसे आप बॉटल्स को खाली ही रखें क्योंकि मिट्टी के वेट से, मिट्टी के वजन से बॉटल के निकलने का चांस होता है। अब इसे मैंने पलट दिया है। अब हम शुरू करते हैं पेंटिंग करना। वैसे आप चाहे तो उल्टा करके नीचे की तरफ से पेंटिंग करना शुरू करिए। मैं इसकी पेंटिंग पहले ऊपर कर रही हूँ, उसके बाद नीचे जो बॉटल्स है उसको भी हमें पेंट करना है। आप अपनी लाइकिंग के हिसाब से कलर का सिलेक्शन कर सकते हैं। मैं पहले इसे डार्क ब्राउन कलर, जो वुड कलर होता है, वो कलर करना चाहती थी, लेकिन अभी दिवाली का समय आ रहा है तो दिवाली में लाल, पीले, हरे कलर पूजा के लिए यूज़ किए जाते हैं, इसलिए इसकी पेंटिंग जो है मैं रेड कलर से कर रही हूँ।
हम यदि इसे डार्क ब्राउन कलर से पेंटिंग करते हैं तो बिल्कुल ओरिजिनल स्टूल के जैसा दिखाई देता है। लेकिन पूजा वगैरह में यूज़ करने के लिए रेड कलर बहुत ही खूबसूरत लगता है। पेंटिंग करने के बाद में 24 फोर आवर्स के लिए इसे ड्राई होने दें। अब मुझे यहाँ चार सर्कल्स बनाना है। मैं पहले इस तरह से प्रकार की सहायता से बनाने को ट्राई कर रही थी, क्योंकि मैंने यहाँ ऑयल पेंट का इस्तेमाल किया है तो इसकी जो सरफेस है वो बहुत ही स्मूथ हो चुकी है। तो इसका जो सेंटर पॉइंट है वो बार बार स्किड हो रहा था, इसलिए मैंने चार डिफरेंट साइज़ के राउंड शेप के बर्तन से चार राउंड बनाए हैं। तो इस तरह से अंदर से बाहर की ओर छोटे से बड़े चार राउंड हमें बना लेना है। वीडियो में आखिरी तक के बने रहिए, हम बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ बनाने वाले हैं। अब मुझे यहाँ बनाना है सिरेमिक पाउडर का कोन। तो आप यदि मेहंदी लगाते हैं तो सेम उसी स्टाइल में कोन बनाते हैं तो आप आसानी से बना सकते हैं। इस तरह से राउंड करते हुए इसकी जो खुली हुई सतह है वहाँ पर हम सेलो टेप से इसको क्लोज़ कर देंगे। कोन हमारा यदि अच्छा बनेगा तो हम जो सिरेमिक से डिज़ाइन बनाने वाले हैं वो डिज़ाइन भी हमारी बहुत ही खूबसूरत बनेगी। सिरेमिक पाउडर का पेस्ट बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच फेविकोल, जिसमें हम मिलाएंगे दो चम्मच सिरेमिक पाउडर। तो सेम मात्रा में आपको सिरेमिक पाउडर मिलाना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते समय यदि ये थोड़ा ड्राई रहता है तो बहुत थोड़ी मात्रा में हम पानी डाल के और इसे मिक्स करते जाएंगे। बहुत अच्छा गाढ़ा सा पेस्ट बन जाएगा। इसे बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लेना है जिससे कोन हमारा बहुत अच्छा वर्क करेगा। अभी हम इसमें कोई भी कलर नहीं मिला रहे हैं क्योंकि जो वाइट सीमेंट है या सिरेमिक पाउडर ये अपने आप में वाइट ही रहेगा। यदि आप कलर करना चाहते हैं तो इसमें कलर भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह के सिरेमिक पाउडर के कलरफुल कोन्स आपको ऑनलाइन में भी बने हुए मिल जाते हैं, जिनकी कॉस्ट लगभग 25 से 30 रुपये पड़ती है। लेकिन जब हम इसे घर में बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा चीप रहता है। अब ये कटोरी में जो बचा हुआ है इसको थोड़ा सा पानी डालकर मैं रख देती हूँ जिससे ये ड्राई नहीं होगा। यहाँ हमने जो चार सर्कल्स बनाकर रखे हैं इस कोन से हमें उसे पेंटिंग करना है। यह सिरेमिक पाउडर आपको हार्डवेयर की शॉप में आसानी से उपलब्ध हो जाता है। आमतौर पर इसे शॉप में वाल पुट्टी कहा जाता है या फिर इसे वाइट सीमेंट भी कहते हैं। पैकेट के ऊपर भी वाइट सीमेंट लिखा हुआ रहता है, जिसकी एक किलो की कीमत लगभग चालीस रुपये के आसपास रहती है। एक बड़े साइज़ का कोन बनाने के लिए सिर्फ चार चम्मच पाउडर ही लगता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक कोन की कास्ट कितनी पड़ेगी और वही कोन मार्केट में 25 से 30 रुपये में ऑनलाइन में उपलब्ध रहता है। तो आप इसे घर में आसानी से बना लीजिए, बहुत ही इजी प्रोसीजर है। अब इसके डेकोरेशन के लिए वैसे तो हम बहुत डिफरेंट तरह के आइटम का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे उन आइटम का यूज़ कर रही हूँ जिससे ये बनने के बाद में वॉशेबल रहे, इसे हम आसानी से वॉश कर सकें। और साथ ही हमने इस तरह के आइटम का यूज़ किया है जिससे इसकी कास्ट भी जो है वो कम से कम हो। इसके टॉप के ऊपर जो भी हम डिज़ाइन बना रहे हैं वो भी आप अपनी लाइकिंग के हिसाब से बना सकते हैं, आप जो भी डिज़ाइन बनाना चाहते हैं। और डिफरेंट कलर के सिरेमिक कोन का यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ बेस के लिए रेड कलर चूज़ किया है। तो रेड कलर के ऊपर ग्रीन, येलो, वाइट जैसे लाइट कलर्स, स्काई ब्लू बहुत ही उठकर दिखाई देंगे और इवन पूजा के लिए भी बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट रहेंगे। अब मैं यहाँ इसकी डबल लाइन भी कर लेती हूँ जिससे ये बहुत ही सुंदर दिखेगा। सिरेमिक पेंटिंग डिज़ाइंस आप ऑनलाइन में भी सर्च करेंगे तो आपको बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइंस मिल जाएंगी। आप उन्हें भी देखकर डिज़ाइंस बना सकते हैं। इसी तरह की सिरेमिक डिज़ाइंस हम मिट्टी के पॉट के ऊपर भी बना सकते हैं। तो यहाँ आप देखेंगे कि मैंने वाइट कलर के सिरेमिक कोन से डिज़ाइन बना के एक बेस तैयार कर लिया है। अब कटोरी में कुछ सिरेमिक पाउडर बचा हुआ है, पेस्ट बचा हुआ है। उसकी क्वांटिटी इतनी तो नहीं है कि हम कोन बना सकें। बिना कोन के मेहंदी हम जिस तरह से बना लिया करते थे, ठीक उसी तरह से ये बचा हुआ जो सिरेमिक पेस्ट है उससे हम डिज़ाइन बना लेंगे। तो आप चाहे तो बिना कोन के भी इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। अब इसे डेकोरेट करने के लिए मैं इस तरह के पतले मिरर का यूज़ कर रही हूँ, जिनकी कास्ट बहुत ही चीप रहती है। हम यदि ओरिजिनल मिरर का यूज़ करते हैं तो वो हमें कॉस्टली पड़ते हैं। दोनों तरह के मिरर ही यदि हम परचेस करने जाते हैं तो ग्राम से, किलोग्राम से मिलते हैं, लेकिन उनका वेट ज़्यादा होता है, इसलिए वो हमें कॉस्टली पड़ते हैं। और ये पतले वाले मिरर जो है बहुत ही चीप पड़ते हैं, जो कि डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में मिल जाते हैं। और इवन इन्हें हम कैंची से आसानी से कट करके अपने हिसाब से डिज़ाइंस भी बना सकते हैं। अब इस छोटे से स्टूल के हमने जो पैर बनाए हैं उसको भी हमें डेकोरेट करना है, जिसके लिए मैंने बड़े साइज़ के गोल मिरर का यूज़ किया है। इन बड़े साइज़ के मिरर को भी मैं बीच में से कट करके इसके साइड्स में डिज़ाइन बनाना चाहती थी, लेकिन मैंने इन्हें डायरेक्ट इस तरह से लगा कर देखा, बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे, इसलिए मैंने डायरेक्ट ही इसे पेस्ट किया है। तो जो बॉटल्स की जो तीन साइड है उसको हमें इस डिज़ाइन से कवर करना है। बॉटल की जो अंदर वाली साइड है उसको हम छोड़ सकते हैं, क्योंकि जब हम इसे घुमाते हैं तो इसकी तीन साइड जो है वो दिखाई देती है।
तो देखिए, बहुत ही सिंपल और सोबर लुक नज़र आ रहा है। रेक्टेंगुलर साइज़ के मिरर जो हमने अंदर यूज़ किए थे, उसी को मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, लेकिन इसको लगाने का स्टाइल जो है वो थोड़ा डिफरेंट है। तो आप देखेंगे सेम मिरर को यदि हम डिफरेंट स्टाइल में लगाते हैं तो इसका लुक कितना डिफरेंट हो जाता है। इसके ऊपर आपको जो थोड़ा बहुत फेविकोल दिखाई दे रहा है, वो बाद में ड्राई हो जाएगा। इवन इसे हम पानी से भी क्लीन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम करेंगे यहाँ पे एक डिफरेंट साइज़ का मिरर है, जिसे हम शक्कर पारे का शेप बोलते हैं। इसको मैं बीच में से कट कर लेती हूँ। तो कहीं यदि प्लेस कम है तो इस तरह से हम कट करके डिज़ाइन बना सकते हैं। देखिए कितनी खूबसूरत डिज़ाइन लग रही है ये। ये डिज़ाइन बिल्कुल सूरज के समान लग रही है। ये मिरर लगाने के बाद मुझे ऐसा लगा कि इसका पूरा लुक जो है वो इसी डिज़ाइन से उठा हुआ रहा है। तो आप यदि कहीं सूरज की डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो इस तरह से कट करके मिरर का यूज़ कर सकते हैं। देखिए इसका फाइनल लुक जो है कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ एक बात और भी इम्पोर्टेंट है कि इसे आप नल के नीचे इस तरह से रखकर आसानी से धो सकते हैं। जब भी इसके ऊपर थोड़ी डस्ट चिपक जाती है तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आसानी से आप इसे धो सकते हैं। इसके बाद इसे कपड़े से हल्के हाथ से ड्राई कर सकते हैं। इसे आप इस तरह से फ्लावर्स रखकर रूम के कॉर्नर में रख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है। या फिर आप इस तरह से दिवाली पूजन में इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद है कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आगे भी आने वाले हमारे वीडियो में इसी तरह बने रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Please subscribe. Thank you.